सो हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं आपका दोस्त abhinav deepu और आज जो है ना, आज अर्ली मॉर्निंग एक नए फ्रेश ब्लॉग के साथ आए हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत लोग कमेंट सेक्शन में बोल रहे थे gravity mall और पटना सिटी सेंटर मॉल का अपडेट देने के लिए। तो जी हाँ दोस्तों, आज देने वाले हैं आपको पटना सिटी सेंटर मॉल और gravity mall का अपडेट, और वो भी एक ही ब्लॉग में, क्योंकि ऑलरेडी हम जान रहे हैं कि gravity mall और सिटी सेंटर मॉल के अंदर एंट्री नहीं मिल रहा है, तो बाहर से ही दिखा सकते हैं कि क्या कुछ डेवलपमेंट हो रहा है, क्या अपडेट है और कब इनॉग्रेशन होने वाला है। वैसे तो देखने से पता चल जाएगा कि आने वाले टाइम में कब इनॉग्रेशन होगा। तो चलते हैं, आज का व्लॉग यहीं से शुरुआत करते हैं। वैसे हम अभी जो है वो खड़े हैं यहाँ आर ब्लॉक वाला जो फ्लाईओवर है ना, वहीं पे खड़े हैं, और ये यारपुर के साइड में है। तो मेरे पीछे बैकग्राउंड में देख रहे हैं क्या खूबसूरत है। तो पटना जो है वो दोस्तों डे बाय डे बहुत डेवलप कर रहा है, जो कि आप ऑलरेडी मेरे चैनल पे बहुत सारे व्लॉग देख रहे होंगे पटना बिहार से रिलेटेड, डे बाय डे बहुत डेवलप कर रहा है। तो चलते हैं हम लोग डेवलपमेंट में और चार चांद लगाते हैं और भी नए नए डेवलपमेंट के साथ आप लोग को एक नया अपडेट शेयर करते हैं। तो आप लोग बहुत बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में बोल रहे थे अपडेट देने के लिए, तो चलते हैं अपडेट देते हैं और मिलते हैं डायरेक्ट बाइक पर। तो दोस्तों आपको बता दें कि फाइनली आ गए हैं कंकड़ बाग। जी हाँ दोस्तों, कंकड़ बाग gravity mall का जो अपडेट देने का बात किए थे, gravity mall और सिटी सेंटर मॉल दोनों का आज अपडेट देने वाले हैं। तो मेरे सामने में दिख रहा है gravity mall, तो चलते हैं पहले gravity mall का अपडेट देते हैं, उसके बाद चलेंगे हम लोग पटना सिटी सेंटर मॉल, और दोनों का क्या अपडेट है, क्या स्टेटस है, वो भी डिटेल में आपको बताएंगे। वैसे आपको बता दें कि gravity mall जो है ये मार्च में स्टार्ट होने वाला था, मतलब चालू होने वाला था, तो इसका इनॉग्रेशन अभी तक हुआ नहीं है क्योंकि बहुत कुछ काम जो है इसका बाकी है। तो आप देख सकते हैं ये है gravity mall. जी हाँ दोस्तों, gravity mall का बाहर का काम जो है वो चल रहा है ज़ोरों से। और वैसे आपको बता दें कि इसका दो गेट होने वाला है। मेन गेट जो है वो तो आपको सामने में यहाँ दिख रहा है, ये मेन गेट होने वाला है, और पीछे भी एक साइड उस गली साइड से भी गेट होने वाला है जो कि पार्किंग एरिया से निकलने के लिए रहेगा, और वो ये रहेगा मेन गेट। और ये देख सकते हैं बड़ा सा लिखा हुआ है gravity mall. यह दोस्तों इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी खूबसूरत है, ये वाला डिज़ाइन। और इस मॉल के अंदर भी जाके वीडियो बनाने के लिए परमिशन नहीं मिला था, क्योंकि इससे पहले भी हम लोग बात कर चुके थे, तो बोले थे कि अंदर जाके वीडियो बनाने का परमिशन नहीं है, बट खैर कोई बात नहीं, हम लोग बाहर से देख सकते हैं। वैसे अभी इसमें बहुत कुछ काम जो है वो बाकी है, मतलब आने वाले इस 2021 में gravity mall जो है वो चालू हो जाएगा, ऐसा तो पता है कि gravity mall जो है वो 2021 में चालू हो जाएगा। थोड़ा लॉकडाउन की वजह से इसका जो काम है वो थोड़ा देर से हुआ। वैसे ये जो मॉल है ना, ये काफ़ी अच्छे लोकेशन पे है, मतलब ये एक बोल सकते हैं प्राइम लोकेशन पे, जैसा कि देख सकते हैं इस साइड का भी लोकेशन। और ये काफ़ी ये कंकड़बाग का मेन रोड है, तो ये काफ़ी प्राइम लोकेशन पे है और ये मॉल भी अच्छा खासा मतलब रन करने वाला है। वैसे और थोड़ा आगे चल के आपको दिखाते हैं, एक gravity mall का यहाँ भी होर्डिंग जो है वो लगा हुआ है। यहाँ पे भी जो है वो gravity mall का होर्डिंग है और यहाँ पे भी gravity mall का होर्डिंग है। काफ़ी खूबसूरत है। और एक और बात आपके साथ शेयर कर दें कि बहुत लोग बोल रहे थे यहाँ PVR आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा हम भी सुने थे कि यहाँ PVR आने वाला है। देख लिए हम लोग gravity mall का स्टेटस। वैसे ये बाउंड्री वॉल और ये सब का काम तो अच्छा खासा हो गया। पिछले बार जब आए थे तो ये सब बाउंड्री वॉल और गेट वेट का काम नहीं हुआ था, बट इस बार तो अच्छा खासा काम हो गया है। और यहाँ से देखने में भी लग रहा है कि अंदर का भी इंटीरियर का जो काम है वो भी लगभग हो चुका है। जो काम है वो बाहर का थोड़ा बहुत काम बाकी है। वैसे अंदर जाने का परमिशन तो है नहीं, तो अंदर के बारे में तो डिटेल नहीं बता सकते हैं। और gravity mall का तो ये कहानी रहा। तो चलते हैं हम लोग पटना सिटी सेंटर मॉल और city centre mall और देखते हैं वहाँ का क्या अपडेट है, क्या व्यू है और क्या कुछ वहाँ हो रहा है वो देखते हैं। तो चलते हैं हम लोग। तो gravity mall के जस्ट बगल में है चुन्नीलाल और यहाँ पे KFC। तो आपको बता दिए ऑलरेडी कि ये काफ़ी अच्छा लोकेशन है और बहुत कुछ यहाँ देखने को मिल रहा है। तो ये मॉल में भी अच्छा खासा फुटफॉल होने वाला है क्योंकि ये मेन रोड पे है। वैसे सिटी सेंटर मॉल जो है ना वो थोड़ा अलग टाइप के रूट में है, बट वो बिहार का पहला सबसे बड़ा मॉल होने वाला है। तो जी हाँ दोस्तों, वहाँ भी बहुत लोग जाएंगे, बट आने वाले टाइम में उस साइड का भी जो डेवलपमेंट है वो डे बाई डे हो जाएगा, बहुत ज़्यादा तेज़ी से डेवलप करेगा। जैसा कि अगर हम लोग याद हो तो P&M mall जब बना था कुर्जी साइड में, और जिस समय बना था उस समय का वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर और आज का इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत डिफरेंस है। मतलब बहुत कुछ वहाँ बन गया, अब उसके आसपास में बहुत कुछ खुल गया है। तो एक बार जब मॉल बन जाएगा तो बहुत कुछ खुल जाएगा। तो ये रहा हीरो, तो यहीं से ये बाइक परचेज हुआ है, ये हीरो ग्लैमर, जिसको आज हम राइड कर रहे हैं, चला रहे हैं। और काफ़ी अच्छा बाइक है। और इसका जो बहुत सारा रिव्यू जो है वो मेरे चैनल पे आएगा, क्या बाइक है, कैसा टेस्ट राइड है और कैसा बाइक का परफॉर्मेंस है, इस प्राइस में इस सेगमेंट में अच्छा है या नहीं है, इसका भी एक ब्लॉग आएगा मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। 61 का भी एवरेज क्लेम कर रहा है गाड़ी जो है वो, जिस स्पीड में चल रहा है उसके हिसाब से एवरेज भी यहाँ शो करता है मीटर में। और पहले वाले ग्लैमर से काफ़ी कुछ जो है वो चेंजेस हुआ है। तो इसका भी एक ब्लॉग जो है सेपरेट ब्लॉग आएगा मेरे चैनल पे। तो अभी तो हम लोग फिलहाल चल रहे हैं सिटी सेंटर मॉल की तरफ, तो चलते हैं डायरेक्ट वहीं और फिर बात करते हैं आपसे।
तो आपको बता दें कि अभी जा रहे हैं सिटी सेंटर मॉल। जी हाँ दोस्तों, पटना का सबसे बड़ा मॉल जो पटना सिटी सेंटर मॉल जो बन रहा है वहाँ जा रहे हैं और उसका आज आपको देने वाले हैं अपडेट। जी हाँ दोस्तों, वो जो देख रहे हैं ना आप, लंबा सा बिल्डिंग जो दिख रहा है मेरे कैमरेज में, वही है सिटी सेंटर मॉल और इसमें बहुत कुछ होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इसमें मतलब इवन ऐसा है कि बहुत सारा फ्लैटेज भी रहेगा, कमर्शियल पर्पस, बिजनेस पर्पस और रेसिडेंशियल पर्पस, तीनों पर्पस का यहाँ बिल्डिंग आपको देखने को मिलने वाला है। तो आगे से तो रास्ता है नहीं, तो हम लोग को यहाँ से टर्न लेके जाना होगा और आपको दिखाते हैं कि सिटी सेंटर मॉल का क्या अपडेट है। और साथ ही साथ आपको ऑलरेडी gravity mall का भी अपडेट दे चुके हैं। तो gravity mall का और सिटी सेंटर मॉल का बहुत लोग अपडेट मांग रहे थे, बट अंदर जाके वीडियोस बनाने का परमिशन नहीं मिला है। सो इस वजह से आपको बाहर से ही दिखा देते हैं। वैसे अभी इसको कंप्लीट होने में काफ़ी समय लगने वाला है, तो चलते हैं पास से दिखाते हैं क्या कुछ काम हो रहा है यहाँ पे। तो आपको एक और बात शेयर कर दें कि ये जो सीधा रोड है ना, यही डायरेक्ट चला जाता है बांसघाट, और बांसघाट वाले रोड में निकल जाता है। और पीछे साइड अगर जाते हैं तो ये चला जाता है इनकम टैक्स कोतवाली थाना होते हुए मौर्य लोक का जो गेट है वहीं पे ये रोड रास्ता मिलता है। तो ये देख सकते हैं, यही है दोस्तों सिटी सेंटर मॉल। तो आइए यहाँ बाइक को लगाते हैं साइड में और दिखाते हैं आपको सिटी सेंटर मॉल का अपडेट देते हैं। देख रहे हैं, यही दोस्तों सिटी सेंटर मॉल। तो आपको बता दें कि ये आता है इनकम टैक्स जो कोतवाली बताया है, उस साइड से ये रास्ता आता है और ये रास्ता जाता है बांसघाट के साइड और डायरेक्ट आप गांधी मैदान या राजापुल साइड जा सकते हैं। और इसी बीच में ये जो जगह है ये है दोस्तों सिटी सेंटर मॉल। और देख रहे हैं काफ़ी ज़ोरों से इसका जो है वो काम चल रहा है, जो कि हम लोग के आँख के सामने का चीज़ है। इससे पहले वाले व्लॉग में इतना कुछ देखने को नहीं मिला था क्योंकि इतने स्पीड से काम नहीं चल रहा है। अभी भी काम स्टार्ट है, मतलब दिन रात दोनों टाइम काम चल रहा है। और काम चलने के वजह से ही अंदर जाके वीडियो बनाने का परमिशन नहीं मिला है, क्योंकि इससे पहले भी हम बात कर चुके थे। तो देख रहे हैं क्या खूबसूरत बन रहा है। और आपको बता दें कि ये तो स्टार्टिंग में मॉल है और इसका तो एक अलग फेज़ ही बन रहा है। मतलब इसका जो फेस है वो किस टाइप का होने वाला है इन फ्यूचर में, वो तो आपको एक फ़ोटो जो है वो शेयर कर देंगे इस ब्लॉग के लास्ट में, आप वहाँ देख सकते हैं। और आपको बता दें कि इसके पीछे साइड में होने वाला है रेसिडेंशियल, जो ऑलरेडी हम रास्ते में जब आ रहे थे उस समय आपको दिखाए थे, उस साइड में होने वाला रेसिडेंशियल बिल्डिंग और ये इस साइड में होने वाला है मॉल। तो आपको बता दें कि पटना में फर्स्ट टाइम जो है वो होटल ताज आने वाला है और वो भी यहीं पे आएगा सिटी सेंटर मॉल में। तो ये जो मॉल है ना वो पटना बिहार का जो है वो शान बढ़ाएगा। बस थोड़ा इसका जो मतलब आगे अगल बगल का जो ये बिल्डिंग है ना, ये थोड़ा मतलब अच्छा नहीं लग रहा है। जैसे इस टाइप का बिल्डिंग है और इतना बड़ा मॉल है, ये थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है। इन फ्यूचर जब ये सब डेवलप कर जाएगा, जैसे ये मॉल बनेगा, ये सब जब डेवलप कर जाएगा तो काफ़ी अच्छा लोकेशन हो जाएगा और इसका तो व्यू अल्टीमेट होने ही वाला है। आने वाले टाइम में तो आपको पता चल ही जाएगा। बट इसको कंप्लीट होने में अभी बहुत टाइम लगने वाला है, इतना जल्दी नहीं कंप्लीट होने वाला है। तो ये रहा gravity mall और सिटी सेंटर मॉल का अपडेट। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने भाई को कीजिए सपोर्ट। कैसा लगा आज का व्लॉग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे लिए कोई सजेशन हो या कोई भी वैसा बात हो तो कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कीजिएगा। कमेंट सेक्शन हमेशा चेक करते रहते हैं। तो मिलते हैं जल्दी ऐसे ही नए अपडेट के साथ नए व्लॉग में। तब तक के लिए अलविदा दोस्तों।